तो आज हम लेकर आए हैं प्रैक्टिस संख्या 19 के क्वेश्चन को लेकर, जो प्रतिदिन सुबह सात बजे लाइव क्लास चलते हैं। जल्द से जल्द आप सभी वीडियो को शेयर कर दें और साथ ही क्लास में जुड़ जाएं। हर ग्रुप में आपने शेयर कर दिए, प्लीज़ कमेंट करें। और हम बात करने वाले हैं आज हिंदी के क्वेश्चन को लेकर, ठीक है। तो चलिए हिंदी के क्वेश्चन करने वाले हैं। टोटल 20 क्वेश्चन जो होंगे आपके प्रतिदिन सुबह सात बजे लाइव क्लास चलते हैं बिना डाउट के। चलिए इस क्वेश्चन को शुरू करते हैं। कोई भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, जल्द से जल्द कमेंट करें। समान हिंदी, ठीक है, समान हिंदी के आज क्वेश्चन करने वाले हैं हम। क्वेश्चन संख्या हम फर्स्ट को चलेंगे। उससे पहले बता दें, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट बार आए हैं तो रूल बता दें आपको, जैसे कि एक नंबर क्वेश्चन है, अगर आपको ये आता है तो इसका राइट आंसर आपको ए, बी, सी या डी जो भी हो आपको कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताना है। रूल यही रखा गया है। हाँ, प्रत्येक 20 क्वेश्चन में आपको एक या दो क्वेश्चन होमवर्क ले लीजिए जो कंपलसरी है कि आपको सही आंसर बताया जाएगा, उसका कमेंट में आपको ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई दूंगा। चलिए तो हम बात करने वाले हैं पहले नंबर क्वेश्चन की ओर। दिया है, दिए गए वाक्य में वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। जी वो वाक्य दिया गया है इसमें कहीं ना कहीं आपका त्रुटि है, किस वाक्य में त्रुटि कहाँ है ये भी हमको बताना है। तो चलिए हमारा क्या है, मुखिया शब्द मुंह से निकलती है और मुंह ही एक अंग में श्रेष्ठ है, ठीक है, मुंह ही सब अंगों में श्रेष्ठ है। किसमें त्रुटि है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। मुखिया शब्द मुंह से निकलती है और मुख ही सब अंगों में श्रेष्ठ है, किस भाग में त्रुटि है? जल्दी से आपको फास्ट कमेंट करके बताना होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, मुख से निकलती है। मुख से नहीं निकलती है, मुख से निकलता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मुख से निकलता है। कहाँ त्रुटि है हमारा? मुख यहाँ रहा, मुख से निकलती है की जगह हो जाएगा मुख से निकलता है, ठीक है, निकलता है। यहाँ ये हमारा गलत है। Option number B is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा सेकंड है, मुख्य का विलोम है। मुख्य का क्या विलोम है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number B, Gond. Option number B is right answer. तो क्या करना है आपको, दो लिखकर जरूर से जरूर कमेंट करें दो का बी, ठीक है, जरूर से जरूर कमेंट करें। मैं आपका प्रत्येक कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा, साथ ही वीडियो को लाइक जरूर कर दें। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा तीसरा नंबर, दस वर्ष से पंद्रह वर्ष की आयु वर्ग के बालक को, बालक के लिए एक शब्द प्रयुक्त होते हैं। दस वर्ष से पंद्रह वर्ष की आयु के बालक के लिए कौन सा वाक्य हमको कहा, वर्ड कहा जाता है, उसको एक शब्द में बताना है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा? किशोर। दस से पंद्रह वर्ष के जो एज होते हैं उसमें हमारा क्या क्या बोलते हैं, किशोर, किशोर अवस्था बोला जाता है, ठीक है। Option number D is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा चौथा नंबर, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, जीजी विसा। Option number D is right answer. तो क्या करना है, फोर लिखकर राइट आंसर क्या होगा, डी। कमेंट जरूर करें। चलिए इसका नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किए हुए काम के बदले में मिलने वाले धन को कहलाता है। किए हुए काम के बदले में मिले वाला धन कहलाता है, क्या कहलाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, पारिश्रमिक। Option number C is right answer. पाँच का क्या हो जाएगा, सी, या आप सी भी लिख सकते हैं, ए भी लिख सकते हैं, आसान से आसानी रहेगा लिखना, इसलिए पाँच का सी नहीं लिखते हैं तो अगर आप सी भी लिखते हैं तो अच्छा रहेगा। जो भी आंसर हो आपका ए बी सी लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा सिक्स नंबर, रज्जु शब्द का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। रज्जु शब्द का पर्यायवाची शब्द, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, रस्सी। Option number D is right answer. Next अगले क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट अगला और क्वेश्चन सातवां नंबर, जिसका जन्म श्रेष्ठ कुल में हुआ हो के लिए एक शब्द बताना है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। जिसका जन्म श्रेष्ठ कुल में हुआ हो, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? कुलीन। Option number B is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है आठवां नंबर, रिक्त स्थान को पूरा कीजिए। ठीक है, तो वो वाक्य हमारा क्या है? वाक्य ये रहा। चलिए, तो क्या हम इसको है, अकस्मात बिजली सा यह विचार मन में, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। विचार मन में क्या होगा? जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विचार मन में चमका। Option number D is right answer. तो क्या करेंगे? आठ का डी लिख दे या डी लिख देंगे कमेंट में जरूर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है हमारा? दिए गए वाक्य में वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। ठीक है, तो हमारा वाक्य क्या है? आइए, वाक्य कह रहा है साहित्य की नींव का आधार जीवन है, इसी नींव का साहित्य की दीवार खड़ी होती है। तो किस भाग में हमारी त्रुटि है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, जल्दी से फास्ट कमेंट, किस भाग में त्रुटि है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number B. Option number B में आपका गलत है। किसमें गलत है? ऑप्शन नंबर बी में। तो क्या होगा हमारा सही आंसर? आइए देखते हैं। सही आंसर होगा इसी नींव पर। क्या हो जाएगा? का के जगह का हमारा उपयोग होगा? पर होगा। किसका उपयोग होगा? पर। आइए देखते हैं ऊपर, यहाँ इसी नींव पर, यहाँ का का उपयोग हमारा क्या हो जाएगा? पर उपयोग होगा। साहित्य के नींव का आधार जीवन है, इसी नींव पर साहित्य की दीवार खड़ी होती है। Option number B is right answer. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा रिक्त स्थान को भरने के लिए क्या है? रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका फास्ट कमेंट करने से पहले बता दूं इसका वाक्य क्या है हमारा? बंदूक एक उपयोगी डैश है। क्या है हमारा? जल्दी से फास्ट कमेंट करें। तो इसका दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? दस का राइट आंसर हो जाएगा ए।
अस्त्र। क्या होगा हमारा? अस्त्र। बंदूक एक उपयोगी अस्त्र है, ठीक है। Option number A is right answer. चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, ढाक के तीन पात मुहावरे का सही अर्थ चयन करें। किसका पूछ रहा है? ढाक के तीन पात्र। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका क्या हो जाएगा? ढाक के तीन पात्र का मुहावरे का सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, परिवर्तित न होना। Option number B is right answer. चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्पों का चयन करें। जो रेखांकित खंड है ये हमारा रहा, ठीक है, चमक वाले। तो चलिए वाक्य क्या हमारे, मुझे चमक वाले कपड़े पसंद नहीं है। कैसा नहीं पसंद है? चमक वाले। तो चमक वाले के लिए कौन सा वर्ड सही होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, चमकीले। Option number A is right answer. तो फ्रेंड प्रतिदिन सुबह सात बजे लाइव क्लास चलते हैं, जरूर से जरूर ज्वाइन करें। वीडियो को लाइक जरूर कर दें। वीडियो में किसी प्रकार की भी दिक्कत हो, किसी प्रकार की दिक्कत हो, कमेंट जरूर करें, मैं कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, ठीक है। तो हमारा वाक्य क्या है? मानव जीवन परमात्मा परमात्मा का श्रेष्ठ है और मर्यादाओं का परिमित है। तो किस भाग में त्रुटि है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ का के जगह हमारा क्या उपयोग होगा? की उपयोग होगा। क्या उपयोग होगा? की। Option number C is right answer. Next अगले क्वेश्चन के लिए चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। ऑप्शन, तो पहले रेखांकित खंड आपको दिखा दे, यहाँ रहा वाक्य क्या हमारा, यह कुम्हार तो सीधा है लेकिन स्त्री, इसकी स्त्री बहुत तेज है। तो ये बात बता दें आपके कुम्हार को पत्नी का क्या कहा जाता है, उसके लिए ही आपका एक शब्द बताना है। जल्दी से फास्ट कमेंट।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, कुम्हार की पत्नी को क्या कहा जाता है? कुम्हारिन। Option number B is right answer. Next और अगले क्वेश्चन के लिए चलते हैं। नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन ये आपके लिए है, ठीक है। पंद्रह का राइट आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा। इसका स्क्रीनशॉट ले ले या जो भी हो, आपको कैसे भी करके इसका राइट आंसर आपको ही बताना है कि पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा, ए होगा कि बी होगा या सी या डी, ठीक है। जल्दी से फास्ट कमेंट करके आपको बताना होगा, ठीक है। ये आपका पंद्रह आपके लिए ही क्वेश्चन है, ठीक है। पंद्रह का राइट आंसर कमेंट करके ही आपको बताना है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन के लिए चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा सोलह नंबर है। सोलह नंबर का है, उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का सही अर्थ का चयन करें। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। मुहावरा का है उड़ती चिड़िया पहचानना, तो इसका राइट आंसर जल्दी से फास्ट कमेंट। उड़ती चिड़िया पहचानना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़ती चिड़िया पहचानने का सही अर्थ हो जाएगा दूसरों के मन की बात जानना। Option number D is right answer. Next अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो रेखांकित खंड कौन सा है? ये रहा हमारा, ठीक। आइए क्या है हमारा, वह सौभाग्य से घूमने वाला है। तो इसका ए, बी, सी या डी क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से फास्ट कमेंट। जो घूमने वाला होता है उसको क्या कहते हैं? घुमक्कड़। Option number D is right answer. क्या कहते हैं? घुमक्कड़। Option number D is right answer. Next अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन अठारह नंबर, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, ठीक है। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, उज्जवल। उज्जवल उ अधा ज जवल इस तरह लिखा जाता है। Option number A is right answer. Next अगले क्वेश्चन की चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आज उन्नीस नंबर, ये भी क्वेश्चन आपको करना है। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें, ठीक है। ईमानदारी श्रेष्ठ डैश होती है, लक्ष्य, क्रिया, सगुन और गुण। कौन सी होती है? ईमानदारी सबसे श्रेष्ठ क्या होती है? इसको कमेंट करके आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या होगा? उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा? उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा? चारों विकल्प में से कौन सा विकल्प सही होगा? डी, सी, बी, ए। जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन के चलते हैं।
हस्त का पर्यायवाची शब्द है, क्या है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। हस्त का, जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कर। Option number A is right answer. तो आज का 20 क्वेश्चन समाप्त हुआ। 20 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए। मैं आशा करता हूं कि आपने सही सभी क्वेश्चनों का आंसर सही दिए होंगे। तो कमेंट करके, अगर आपने बाद में वीडियो देखते हैं तो कमेंट करके जरूर से जरूर सारे आंसर दे, जिससे क्या होगा प्रतिदिन आपके क्वेश्चनों की संख्या बढ़ेगी। तो फ्रेंड मैं बता दूं आपको कि बिहार पुलिस की भर्ती आ चुकी है, मैं उसका वीडियो अपलोड कर चुका हूं, उसमें क्या क्या डिटेल्स चाहिए उसका जल्द ही उसके सारे अपडेट्स मैं लेकर और आऊँगा, जिसमें उसका सिलेबस क्या रखा गया है, उसके एज किस प्रकार से रखेंगे, एक एक चीज़ की इसमें हम बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड चलिए, जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।